नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत आपके अपने YouTube channel Kuchaman online classes पर। साथियों, हमारे सिलेबस में टॉपिक दिया गया राजस्थान जियोग्राफी के अंदर, और टॉपिक के अंदर परिवहन और राष्ट्रीय मार्ग है उनके बारे में क्वेश्चन है वो बनेंगे। इसी को लेकर एक क्वेश्चन आने वाला है, एक अंक हमें पक्का करना है। परिवहन राज्य राष्ट्रीय मार्ग से जुड़े हुए जो भी क्वेश्चन बनेंगे हमारे सिलेबस में वो सभी इस वीडियो के माध्यम से मैं आपके सामने उपलब्ध करवाऊंगा। इतना विश्वास दिलाता हूं कि ये वीडियो अगर आप शुरू से अंत तक देखेंगे तो ये एक अंक है ना, ये आपका पक्का हो जाएगा, इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं रहेगी दोस्तों। साथियों, एक बार जल्दी से सबसे पहले जो जो जुड़े हैं वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और देखो, अंतिम समय है, ज्यादा से ज्यादा हमें शॉर्ट पे चलना है, जो शॉर्ट ट्रिक है, शॉर्ट मैटर मिलता है उसको पढ़ना है। उसी के लिए कंप्लीट क्रैश कोर्स है। और ये क्रैश कोर्स मात्र और मात्र मात्र कितने रुपए में है दोस्तों? मात्र और मात्र निन्यानवे रुपए के अंदर कंप्लीट क्रैश कोर्स है, जिसके अंदर आपको ये जो टेस्ट सीरीज है ना, ये भी मिल जाएगी। जो भी भाई टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहते हैं, बीस रुपए में दस टेस्ट है, वो आपको मिल जाएंगे दोस्तों। अब मैं क्वेश्चनों की ओर चल रहा हूं। पहला क्वेश्चन लेकर आ रहा हूं, राजस्थान भूक्षेत्र में सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? राजस्थान भूक्षेत्र के अंदर सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? यह है आपका एनएच नौ सौ उन्नीस। कौन सा है? एनएच नौ सौ उन्नीस दोस्तों। खैरथल तिजारा, जिला भी लिख देता हूं नए जिलों के अनुसार। खैरथल तिजारा, भाई अलवर भी याद कर लेना कि अलवर साथ में। इसकी लंबाई अगर आपको पूछे तो पांच किलोमीटर है। इसकी लंबाई कितनी है? पांच किलोमीटर इसकी कुल लंबाई है दोस्तों। इसके अलावा एक है एनएच एक सौ अड़तालीस भी यहां पर नहीं दिया हुआ है, एनएच एक सौ अड़तालीस बी, एनएच एक सौ अड़तालीस बी, इसकी भी लंबाई कितनी है? पांच ही किलोमीटर है। और ये कोटपुतली बहरोड में, कोटपुतली बहरोड जिले के अंदर स्थित है दोस्तों। समझ गए? अब एक क्वेश्चन बनता है नया, देखो एक अच्छा क्वेश्चन, राजस्थान का ऐसा जिला जहां पर कोई राष्ट्रीय राजमार्ग नहीं है। ऐसा जिला ध्यान से देख लेना, ऐसा जिला जहां कोई एनएच नेशनल हाईवे नहीं है, वो नए जिलों के अनुसार।
सलूम्बर है। कौन सा है? सलूम्बर। नेक्स्ट, राजस्थान राज्य पथ परिवहन निगम की स्थापना कब हुई? राजस्थान राज्य पथ परिवहन निगम, और इसकी स्थापना की गई थी 1964 में। कब की गई थी? 1964 के अंदर। राजस्थान के परिवहन विभाग का आदर्श वाक्य क्या है? आदर्श वाक्य की बात करें, चरेवेती चरेवेती, ये रहा चरेवेती चरेवेती, आदर्श वाक्य ये। नेक्स्ट है, राजस्थान में किस वर्ष प्रथम राज्य सड़क नीति की घोषणा की गई? प्रथम राज्य सड़क नीति की घोषणा राजस्थान के अंदर जो की गई थी वो कब की गई थी? उन्नीस सौ चौरानवे में। कब? उन्नीस सौ चौरानवे के अंदर। नेक्स्ट, स्वर्णिम चतुर्भुज योजना संबंधित है, किससे संबंधित है? राष्ट्रीय राजमार्ग विकास से, राष्ट्रीय राजमार्ग विकास से। नेक्स्ट है कि जिले में स्थित मियां का बाड़ा रेलवे स्टेशन का नाम मेस नगर होल्ट कर दिया गया है। यह कहां पर है? यह है बालोतरा में। और बालोतरा बाड़मेर, क्योंकि बाड़मेर हमारे अगर आएगा तो 33 जिलों के अनुसार बाड़मेर याद रखना है दोस्तों। Kuchaman Online Classes जो हमारा टेलीग्राम है, देखो इस नाम से सर्च करना आपको, उस टेलीग्राम पर इस वीडियो की पीडीएफ है वो आपको मिल जाएगी। नेक्स्ट, राजस्थान की पहली रेल बस सेवा कहां प्रारंभ की गई? राजस्थान की पहली रेल बस सेवा, और यह प्रारंभ की गई थी मेड़ता रोड से मेड़ता सिटी के बीच, मेड़ता रोड से मेड़ता सिटी के बीच दोस्तों। नेक्स्ट है, राजस्थान राज्य सड़क विकास कोष अधिनियम कब लागू हुआ? राजस्थान राज्य सड़क विकास कोष अधिनियम कब लागू हुआ था? तो यह लागू हुआ था 2004 में। कब? 2004 के अंदर। क्वेश्चन नंबर 9 है, भारतमाला परियोजना का संबंध किस क्षेत्र से? भारतमाला परियोजना, और भारतमाला परियोजना का संबंध है परिवहन से। किससे है? परिवहन से। समझ गए। नेक्स्ट, किशनगढ़ हवाई अड्डे का उद्घाटन कब किया गया? किशनगढ़ हवाई अड्डा, और किशनगढ़ हवाई अड्डा का उद्घाटन किया गया था अक्टूबर 2017 में, अक्टूबर 2017 के अंदर दोस्तों। नेक्स्ट, राजस्थान में सबसे लंबी जल परिवहन सुरंग, राजस्थान में सबसे लंबी जल परिवहन, अरे जल का परिवहन एक बांध से दूसरे बांध, वो है मानसी वाकल सुरंग। क्वेश्चन बनेगा जिला बताओ, तो भाई सबसे लंबी जल परिवहन सुरंग के बारे में यहां पर क्वेश्चन बना है और सभी को उत्तर भी देना है। तो देखता हूं किन किन का सही होता है, जल्दी से एक बार दे दीजिए उत्तर।
एक बार सभी से अपना उत्तर दे दीजिए जिसे पता चल सके कि आपने कितनी तैयारी इस क्लास के लिए कर रखी है। पहले ही टॉपिक के बारे में मैंने बोल दिया था। नेक्स्ट, राजस्थान के प्रथम रेल मार्ग को किस वर्ष खोला गया था? राजस्थान में पहला रेल मार्ग है अठारह में खोला गया था। कब खोला गया था? अठारह में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर पश्चिमी रेलवे जोन का गठन कब हुआ? उत्तर पश्चिमी जो रेलवे जोन है इसका गठन हुआ था 2002 में। कब हुआ था? 2002 के अंदर। क्वेश्चन नंबर चौदह, उत्तर पश्चिमी रेलवे मंडल का मुख्यालय, उत्तर पश्चिमी रेलवे मंडल और इसका जो मुख्यालय है वो कहां पर है? जयपुर में। कहां पर है? जयपुर के अंदर। नेक्स्ट है, राजस्थान का रेल नेटवर्क किस रेलवे जोन के अंतर्गत आता है? किस रेलवे जोन में आता है? लगभग लगभग उत्तर पश्चिमी रेलवे में आता है, लगभग उत्तर पश्चिमी रेलवे के अंदर। नेक्स्ट है, डूंगरपुर से शुरू होने वाली रेल लाइन राजस्थान के दक्षिणी भाग को किस रेलवे स्टेशन से जोड़ देगी? किसे जोड़ेगी? रतलाम। और ये रतलाम है ना, ये मध्य प्रदेश में है, डूंगरपुर से रतलाम। नेक्स्ट है, सांगानेर हवाई अड्डे को अंतरराष्ट्रीय दर्जा कब दिया गया? सांगानेर हवाई अड्डा और इसे अंतरराष्ट्रीय दर्जा मिला था 2005 में। कब मिला था? 2005 के अंदर। क्वेश्चन नंबर 18 है, राजस्थान की पश्चिमी क्षेत्रीय रेलवे प्रशिक्षण स्कूल कहां स्थित है? राजस्थान की पश्चिमी क्षेत्रीय रेलवे प्रशिक्षण स्कूल कहां पर है? उदयपुर में। ये कहां पर है दोस्तों? उदयपुर के अंदर स्थित है दोस्तों। तो ये क्वेश्चन भी आपके लिए इंपॉर्टेंट बन सकता है। नेक्स्ट है, सीमा सड़क विकास बोर्ड बीआरडीओ का गठन कब किया गया? ये क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट। और बीआरडीओ की जब हम बात कर रहे हैं, इसका गठन किया गया था मार्च 1960 में। कब? मार्च 1960 में। क्वेश्चन नंबर 20 है, सर्वाधिक संख्या में राष्ट्रीय राजमार्ग किस राज्य में? सर्वाधिक संख्या में राष्ट्रीय राजमार्ग किस जो राज्य है उसके अंदर है दोस्तों? बताइए। महाराष्ट्र। कहां पर है? महाराष्ट्र के अंदर। समझ गए? अब यहां पे एक क्वेश्चन बनता है कि राजस्थान के अंदर सर्वाधिक राज्य मार्ग किसमें? तो राजस्थान के अंदर आपका रहेगा जयपुर। कौन सा? जयपुर में सर्वाधिक राष्ट्रीय राजमार्ग है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में छप भी सकता है। अगला क्वेश्चन, राजस्थान का सबसे व्यस्तम राष्ट्रीय राजमार्ग जो बहुत ही व्यस्त है, वह राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है दोस्तों?
बताइए दोस्तों, कौन सा है? वो है N H forty eight, Delhi Jaipur Ajmer six lane highway ना, वो आ गया समझ में, सबसे व्यस्तम हाईवे 48। अगला क्वेश्चन, भारतीय राजमार्ग अभियंता अकादमी का मुख्यालय है। भारतीय राजमार्ग अभियंता अकादमी का जो मुख्यालय है वो कहां पर है? नोएडा में। कहां पर स्थित है ये? नोएडा के अंदर स्थित है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर तेईस है, राजस्थान में राष्ट्रीय राजमार्ग की सर्वाधिक संख्या वाला जिला। अब भाई इसका उत्तर मैंने अभी अभी आपको बताया है। कौन सा जिला है भाई? जयपुर जिला है। कौन सा है? जयपुर जिला। सर्वाधिक संख्या में राष्ट्रीय राजमार्ग वाला जिला है जयपुर। अब आता है सर्वाधिक जिलों से गुजरने वाला एनएच। सर्वाधिक जिलों से गुजरने वाला नेशनल हाईवे 48 है। कौन सा है? 48, बारह जिलों से। इसके बाद दो नंबर पे आता है नेशनल हाईवे 52, जो नौ जिलों से गुजरता है दोस्तों। तो ये दोनों क्वेश्चन आपके तैयार हो गए। अब आगे चलो क्वेश्चन नंबर 24 में, भारत में सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? अच्छी तरह मैंने आपको बता भी दिया है। सबसे छोटा भारत में पूछा है यहाँ पे, ये ना हो कि आप गलती कर दो। कौन सा है? तो यह है एन एच तीन सौ सत्ताईस बी, एन एच तीन सौ सत्ताईस बी। ऑप्शन ए अपना यहाँ पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 25 है, राजस्थान के किस क्षेत्र में सड़कों की लंबाई अधिक है? किस क्षेत्र में राजस्थान के सड़कों की लंबाई अधिक है ना, वो अरावली के पश्चिम दिशा में। कहां पर है? अरावली के पश्चिम दिशा में सड़कों की लंबाई अधिक है दोस्तों। नेक्स्ट, चेतक परियोजना किससे संबंधित है? चेतक परियोजना है सीमा सड़क संगठन से। सीमा सड़क संगठन क्या करता है? सीमा सड़क संगठन अंतर्राष्ट्रीय सीमावर्ती क्षेत्र है, उसको सामरिक महत्व की सड़कें बनाना इसका मुख्य कार्य है। नेक्स्ट, राज्य का सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग एन एच नौ सौ उन्नीस किस जिले से गुजरता है? खैरथल तिजारा अभी हम मान नहीं सकते क्योंकि फाइनल रिपोर्ट आना बाकी है। तो तैंतीस जिलों के अनुसार मैं बात करूंगा तो हमारा रहेगा अलवर। कौन सा रहेगा? अलवर दोस्तों। अगला क्वेश्चन, सीमा सड़क संगठन की स्थापना कब की गई? सीमा सड़क संगठन, और इसकी स्थापना की गई थी उन्नीस सौ बासठ में। कब की गई थी? उन्नीस सौ बासठ में इसकी स्थापना है जो की गई थी। नेक्स्ट है, द्वितीय राज्य सड़क नीति कब घोषित की गई? द्वितीय राज्य सड़क नीति, द्वितीय राज्य सड़क नीति की घोषणा सितंबर 2013 में की गई थी। कब? सितंबर 2013 के अंदर दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 30 काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। राज्य में वर्तमान में कितने रेलवे जोन है? राज्य में रेलवे जोन कितने? तो यहां पे एक है, दो है, तीन है या चार है। रेलवे जोन एक ही है, उत्तरी पश्चिमी रेलवे, उत्तरी पश्चिमी रेलवे, उत्तरी पश्चिमी रेलवे जोन जो कहां है, जिसका मुख्यालय है जयपुर में। अगला क्वेश्चन से भी इंपॉर्टेंट है, राज्य में वर्तमान में कितने रेलवे मंडल कार्यालय हैं? रेलवे मंडल कार्यालय से क्वेश्चन अच्छा बनता है, बताओ कितने दोस्तों, कितने? पांच। सर कौन कौन से? पहला लिखो जयपुर, दूसरा लिखो जोधपुर, तीसरा लिखो कोटा, चौथा लिखो बीकानेर और पांचवा राजस्थान का हृदय अजमेर। ये रेलवे मंडल है दोस्त, ये क्या है? रेलवे मंडल। आ गया समझ में? अगला क्वेश्चन, सड़क नीति घोषित करने वाला प्रथम राज्य कौन सा है? सड़क नीति घोषित करने वाला प्रथम राज्य कौन सा है? राजस्थान राज्य। तो बी ऑप्शन आपका यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट, भारत की प्रथम रेलगाड़ी किन किन स्थानों के मध्य चली? भारत की जो प्रथम रेलगाड़ी है ये किन से किन स्थानों के बीच चली थी? तो ये चली थी मुंबई से थाने के बीच, मुंबई से थाने के बीच, यानी कि ए ऑप्शन। क्वेश्चन बनेगा ये कब चली थी? कब चली थी? 16 अप्रैल, 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को, 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को दोस्तों। अगला क्वेश्चन है आपका, भारतीय रेल अनुसंधान एवं परीक्षण केंद्र कहां स्थापित किया गया है? कहां स्थापित किया गया है? पचभद्रा में, पचभद्रा बाड़मेर, या नए जिलों के अनुसार पचभद्रा बालोतरा, पचभद्रा बालोतरा। नेक्स्ट है, मध्य रेलवे के अंतर्गत राजस्थान का कौन सा जिला आता है? मध्य रेलवे, और मध्य रेलवे के बीच में आता है धौलपुर। धौलपुर है, ये उत्तरी पश्चिमी रेलवे में नहीं आता है, ये मध्य रेलवे का हिस्सा है। धौलपुर किसका है? मध्य रेलवे का हिस्सा है। नेक्स्ट, उत्तरी पूर्वी रेलवे का मुख्यालय कहां पर स्थित है? उत्तर पूर्वी अभी भी देखा भी है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
उत्तर पूर्वी रेलवे, उत्तर पश्चिमी नहीं, उत्तर पूर्वी रेलवे का मुख्यालय है कोलकाता में। कहां पर है? कोलकाता के अंदर। कहां पर है? कोलकाता में दोस्तों। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, राजस्थान में प्रथम रेल की शुरुआत जयपुर रियासत में अप्रैल अठारह में किन स्थानों के मध्य हुई थी? किन स्थानों के मध्य? तो बांदीकुई से लेकर आगरा फोर्ट तक, बांदीकुई से लेकर आगरा फोर्ट तक। तो ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट रह सकता है। अब देखो क्वेश्चन बनता है कि उस समय जयपुर के शासक कौन थे? जयपुर के शासक थे वो उस समय जयपुर रियासत के सवाई राम सिंह, सवाई राम सिंह। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन में, वर्तमान में भारत में कितने रेलवे जोन है? वर्तमान भारत और इसके अंदर रेलवे जोन पूरे भारत में, तो पूरे भारत में वर्तमान में अठारह अठारह रेलवे जोन है। कितने? अठारह रेलवे जोन है। नेक्स्ट, रेलवे को संविधान में किस सूची का विषय बनाया गया है? रेलवे को संविधान में किस सूची का बनाया गया है? संघ सूची का। किसका है? संघ सूची का विषय रेलवे। क्वेश्चन नंबर चालीस, वायु परिवहन का राष्ट्रीयकरण कब किया गया? वायु परिवहन का राष्ट्रीयकरण किया गया था एक अगस्त उन्नीस सौ तिरपन को। एक अगस्त उन्नीस सौ तिरपन को वायु परिवहन का राष्ट्रीयकरण किया गया। क्वेश्चन इकतालीस, नाल हवाई अड्डा अवस्थित है। नाल हवाई अड्डा जो भारतीय वायुसेना के अधीन है, ये कहां पर है? बीकानेर में। कहां पर है ये? बीकानेर के अंदर स्थित है। नेक्स्ट, निम्न स्थानों पर हवाई अड्डा नहीं है। कोटा में, जैसलमेर में, जालोर में हवाई अड्डा नहीं है। कहां पर? जालोर के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय राजमार्ग इक्कीस कहां से गुजरता है? ये नई संख्या है, राष्ट्रीय राजमार्ग इक्कीस नया नंबर है, पहले इसका ग्यारह था, समझ गए। ये गुजरता है आगरा धौलपुर मुंबई, आगरा धौलपुर मुंबई। क्वेश्चन नंबर चौवालीस, राजस्थान का राष्ट्रीय राजमार्ग जो स्वर्णिम चतुर्भुज योजना तथा पूर्व पश्चिमी कॉरिडोर दोनों का हिस्सा है, कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग है भाई ये? यह है आपका राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या सत्ताईस, राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या सत्ताईस, पहले छिहत्तर थी, नया नाम इसका सत्ताईस कर दिया गया है। अब साथियों कुछ अलग से मैं जो जानकारी दे रहा हूं वो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगी, मैं क्वेश्चन नहीं लेकर आया हूं, बेसिक उसकी जानकारी ही आपके लिए लेकर आया हूं, तो जो भी साथी है वो लिख लीजिए। देखो इकतीस मार्च।
2023 के अनुसार कुछ आंकड़े हैं जो हमारी एग्जाम के लिए बन सकते हैं, वो आंकड़े आपको लिखा रहा हूं। ये इकतीस मार्च है। यहां पे पहला आंकड़ा, पहला आंकड़ा है राष्ट्रीय राजमार्गों की लंबाई, एनएच लंबाई, एनएच की लंबाई, कुल लंबाई है वो कितनी थी? दस हजार सात सौ उनबे पॉइंट सात दो किलोमीटर। दो नंबर पे जो लेता हूं मैं वो लेता हूं राज्य राजमार्ग, राजस्थान की है ये राज्य मार्ग, और राज्य मार्ग की जो लंबाई थी वो थी सत्रह हजार तीन सौ अड़तालीस पॉइंट छह जीरो किलोमीटर, छह जीरो किलोमीटर। तीन नंबर पे मैं ले रहा हूं यहां पे जिला सड़कें, जिला सड़कें, जिला सड़कें हैं, इनकी लंबाई है चौदह हजार एक सौ बहत्तर है, हाँ चौदह हजार एक सौ बहत्तर पॉइंट छह पांच किलोमीटर। जिला सड़कों के बाद हम आगे चलते हैं तो इंपॉर्टेंट चीज आती है जहां से क्वेश्चन बनता है, वो है ग्रामीण सड़कें। कौन सी है? ग्रामीण सड़कें। राजस्थान के बारे में है पूरी जानकारी। ग्रामीण सड़कें हैं एक लाख इक्यानवे हजार पांच सौ सैतालीस पॉइंट पांच नौ किलोमीटर। कुल राजस्थान में सड़कों की लंबाई है तीन लाख एक हजार आठ सौ दस पॉइंट आठ छह किलोमीटर। ये इकतीस मार्च दो हजार तेईस के अनुसार समीक्षा, जो आर्थिक समीक्षा आई थी उसके अनुसार ये रिपोर्ट है जो मैंने आपके सामने रख दिए दोस्तों। समझ गए? यहां से आपके अच्छे अच्छे क्वेश्चन है वो एग्जाम के अंदर बनकर आ सकते हैं और बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है वो देखने को यहां से मिल सकते हैं दोस्तों। तो ये थे टॉप इंपोर्टेंट क्वेश्चन जो मैंने जानकारी के अपडेट के साथ आपके पास यहां पर उपलब्ध करवाए। अब देखिए एक चीज और मैं बता दूं आपको, शायद उससे आपको बहुत अधिक फायदा भी होगा। पशु परिचर भर्ती में समय बचा है कम, या तो मॉडल पेपर या क्रैश कोर्स एक ज्वाइन करो। और जो भी साथी है, क्योंकि पिछले तीन दिन में जहां पर पंद्रह हजार अभ्यर्थियों ने एनरोल किया है, तो ये ना हो कि आप उनका हिस्सा ना बने और आप पछड़ जाएं, इसलिए आज ही जाकर इसको ज्वाइन करें। सभी साथियों को बहुत बहुत धन्यवाद। नए टॉपिक के साथ अगली क्लास में और आपसे मुलाकात होगी। तब तक हंसते रहे, मुस्कुराते रहे और देखते रहे Kuchaman Online Classes. जय हिंद, जय भारत।